कि अब आपका मोटो मिस्तुरी में हमाद चुके हैं विद्यापती मार्क सोना मेडिकल के सामने गाड़ी है यह यह माहा FZS एंजन का काम हो रहा था वो खतम हो चुका है अब हम देखेंगे किस चरह से इसका बॉडी लगता है लोग बहुत सब्सक्राइब रहते हैं कि भाई बॉडी लगता कैसे तो कितना स्कुरू यूज होता है और हेडलाइट भी हम इसी वीडियो में आपको दिखाएंगे तो यह रहा टंकी का कवर तंकी ता आपको यह दिखी रहा है अंदर अंदर इस वाला स्टील है यह वाला फाइबर जो है वो फ्यूल टैंक वो सिल का है और यह वो फाइबर एब दिखे लगता है एब जेडियों का वर जो है यह वो फिट हो गया दिक्कत नहीं होता है इसको फिट नहीं कोई दिकत नहीं है बैठाना पड़ता वस लेगे यह जो फाइबर वाला बॉडी है वो एब्सेड आपको पाइबर बाड़ी में दिक्कत होता है एक बार टूटा तो टूटा क्या बुलिट ठीक है यह हो गया दूसरा लग गया अब मुझे लग रहा है कि तीसरा लगने वाला तो तेखिए आपके नजरों के सामने तीसरा भी लग गया है और यह थीसरा लग गया और यह चौथा स श्रू ग्रहो शप्रू सबसे लास्ट में पीछे में सेट करने के लिए पीछे में लग चुका है और आप इसको हल करना भी आइठ नहीं करना है इसको कि दोनों लगाने के बाद आप देखिए दूसरे साइड का जो है वो कवर लग रहा है एक साइड का लगता है तो कैसा लग रहा है देखिए वीडियो बस बना रहे हम लोग इसलिए क्योंकि जिसके पास एड़ेस है वो कभी अगर अपना टैंक कुछ प्रॉब्लम हो जाता है लेता है इंसान लगा नहीं पाता है तो अब यह देखिए हम खुद आपको देखिए नॉम यह देखिए फिट हुआ यहां एक लगेगा यहां एक लगेगा चार चार लगता क्या यह दूसरा बल्ला लग गया यहां तीसरा और यह लग गया आपको सबसे लास्ट वाला तो अब स्कुरू से हम लोग टाइट कर सकते हैं रिंज से रिंज से टाइट करेंगे टोटल आट स्कुरू आपको देख रहा हुआ वान टू टू ट्री फॉर और इसको ख्या बोला जाता है अब आपको इसी वीडियो में दिखाएंगे क्युकि कंप्ली वीडियो बनना चाहिए अगर को जी वीडियो बना रहे तो वीडियो बनना चाहिए कि टोटल आठ स्क्रू जो है वो लग चुका है अच्छे से फिट करना है और कुछ ने जादा ताकत नहीं लगाना है तो अब इसका जो हैड लाइट है वो फिट किया जाए कि हम आपको पहले दिखा देंगे ह्टाइट साइड मेरका हुआ है यह लिए रहा हैडलाइं हे रहा मीटर मीटर में कुछ नहीं कzenia है मीटर को बस रख देना है और यह अныकले कासे बस पोफ ग्रूल भाई चैनल मेले ऑच नीचे से श्कूरू टाइट करते नहीं जैंड और इसको लाइट में मिलाना है और जाकि विटर में जैसी मिटर वाला हो गया बच्वया कहां लगता है यह नीचे उसको कुछ निया है कुछ मैनत नहीं बस पुश्च करके लगा दिन्हों इसको पूले जाता है कॉड को यहां जले मीटर फिक्स हो गया जलने लगा लाइट आप लाइट भी देख लीजिए लाइट जलने लगा एक सिकनम यह देखे यह देखे लाइट जो है वो काम करने लगा है अब इसका जो है लाइट का जो है वो जहां तक मुझे एक्सपीरियंस है वो इधर लगेगा और यह वाला भी अंदर लगेगा तो बस इतना ही खेल है इसको भी लगा कि दिखा दिया जाए लोगों को कर दो कि अगर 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 तो अगर आगर अगर अगर को वह काफी एजी वे में लग रहा है कोई मेहनत नहीं को अगर लाइट भी जलने लगा बस एक कोड़ का खेल है उसके बाद इसको यह फिक्स करके दोनों तरफ दो-दो जोगा है और देखिए कुछ नहीं करना है यह आप जो स्कुरू है वह आपको डालना है और टाइट कर देना जी हां तो देखिए एफ जैडेस विसके पास भी अगर है लाइट खोले हैं नया लाइट लगाने के लिए घर पे आमेजॉन से फ्लिपकार्ट से आप लोग लगतार लाइट मंगाते आते हैं तो कुछ नहीं करना है बस लाइट को खोल लेना है अपने घर में रिंच होगा आपके बाइक के टूल बॉक्स में रिंच होगा तो बस उस रिंच को निगा लिए और लाइट खोलिए और LED लाइट चेंज कर लिए खुद से और मीटर भी जब तारवार भाई प्रॉब्लम करें तो मिस्तर को परिशान मत करिए खुद से मीटर को खोलिए और फिक्स कर लिजे क्या है जालिए तो यह हो गया स्कुरू जो फिक्स किया जाता है फिक्स हो गया तो बस दिखिए यह वीडियो उन्हीं लोगों के लिए था जो एफ जेट एस रखे में हैं दोनों बॉडी हमने लगा के काम था कॉड कैसे की आपको देख लिए हैं लाइट कैसे फिक्स हो रहा है अब भी ढेंश से टाइड किया जा रहा है तो कुछ नहीं है जब भी मीटर ख़राब हो यह फिर प्र कुछ भी हो थोड़ा सा तारवार हिला रहता है फोलिए खोली से खुछ से थोड़ा लीजे औ तो खुट ठीक हो जागा तो बस हमाँ चानल को सब्सक्राइब करें फिसक फेश को लाई करें धन्यवाद